बस्तोर दन्कि ऐ Cert में बस्तोर दन्कि ऐ台 करा से 5 बस्तोर दन्कि आए डाय देखा मंगला थी ते तुम कहती थी ये शोधा के चर्णपडे और युद्धा गया आज मैं कहती हूँ ये शोधरा के चरण पड़े और कपिलवस्तु ने विजे पाई युरा सिदार्द की रहे युरा सिदार्द की रहे ये सूर्य हार हमारी पुर्खों की निशानी है युद्ध में कौशल दिखाने वाले को ये उपहार में दिया जाता है हमारे विजे के शिल्पी तुम हो सुद्धा है तुम्हारे रणनीती के कारण हम कौशल सेना का सामना करने में सक्षम रहे ना तुम हाथियों की सेना लेकर आते नहीं हम विजय प्राप कर पाते हैं सिद्धारत ने आज शाक्टे कुल को गौराफ दिलवाया है मेरा हिये कारिय राजा दंडपानी के बिना अधूरा होता माराज राजा दंडपानी यह शोधरा जैसी पुतरी को जद्म देते ना उसे उपहार में कुंछ नामक आति देते ना यह शोधरा मेरी कुंछ से मित्रता करवाती ना ही मैं हातियों की भाशा समझ पाता ना हातियों का दल बनता और ना मैं युद्ध रोख बाता आज कुमारी अशोदरा की नंगा तिकलने के कारण रोईनी नदी का जलस्तर बढ़ा होगा कुम देवदा जाकर रोईनी नदी के सेतु को तोड़। ताकि हमारा सैने यहां आने न पाए। जा। इदाजी आप सत्ता पाने के लिए कभी-गभी गूठ नीती की साहता भी लेनी पड़ती है तो क्या सत्ता माँ के माई के मेरे ससुराद अर पुत्परी के सुक से भी अधिक प्रिया है पताजी अपनों के लगों से सन्य सत्ता के सिंगासन पर बैठकर क्या आप चैन की सांस ले सकोगे सिस्वार्ट की चरम सीमा कहे या पर मनुश्य की नीच्छता हमारे इस यश्का एक अधिकारी और भी है महाराज कौन कुमार देवदत कुमार देवदत की वोलो कुमार देवदत की सत्य कहा देवदत यदी तुम्हारा तीर निशाने पे नहीं लगता तो शाक्यों के सन्मान के साथ साथ हम युद्ध भी आरजां रम्हा महराज यदि एक और सूरी हार हुता तो पताचित मों से स्विकार कर लेगा पर इसे नहीं ने सकता मेरा सुना गला मुझे हर पल ये स्मरन कराता रहेगा इमजेश्ट तो हूं पर अभी सर्मश्रेश्ट नहीं देवतात भाई महराज आप यहार मुझे दे दीजिए मैं उसे समझा के दे दूंगा उसे इस बात की समझ नहीं कि बड़ो का उफार आशिर्वाद होता है भाई महराज युद्ध परवत हो गया अब क्या शेश्परव की बात करें विजय उत्सव के साथ साथ जो रुका हुआ है वो विवा उत्सव भी मना लें अराज गुल गुरु वाजस्पती ने एक मूर निकाला था जो आज से पांच दिन बात का है आप कहें तो हाँ बिलकुल शुपकारे में विलंब कैसा कि कल होने वारे शाक्यों की बैठक में विवाह की गोशना होगी ही वारे शुपके का बेठक में मंगल मंगल जाया है पांच है जहू हो खुशियों का मत जबरात ते नौपति जी यह हार हमारी तरफ से युम्राज को पहना देना और उनसे कहना के उनके पलागरम की बाते अब हार घर घरम पे और रही है युम्राज जी विष्जिक देखा आप ने और घर में केवल से भाज की ही गाता गाई जा रही है कि अपना लहू बहु के जुद्ध किया हमने और अंपिम चण में सारा श्रे से भार्त मे थाया और आपकी और आप के सिना के तो कोई ढृंते ही नहीं देना पती जी, मुझे तुक तो इस बात का है, कि प्रसन जीट से संधी करते समय, एक भी शाक की राजा से नहीं पूछा गया, और आप, आप तो शाक की संग के सदस्य है, तेना पती है, तो पूछा होता, कि क्या प्रसन जीट जैसे शत्रु का भेदान देना उचित है, कदा कदापी नहीं, इसका दुष्पड़िडाम थो हमें भुगतना ही होगा, और सन्नचीत, निश्चीत ही हम पर पुना आक्रमन करेगा, और थार्थ महराज और सिध्भार्थ का निर्ने उचित नहीं था, नहीं, कदापी नहीं, तो ये प्रश्न शाक की सभा का मुद्दा हु उन्हें इसका उत्तर, शाक के सभ में देना ही होगा, अमेशा तुम पश्ट करते हैं सबसे बाच, अब सब तुम से पश्ट करेंगे, अब सब तुम से पश्ट करेंगे, अब पताओ, हम कहाए, तुम्हारे ईश्वर के समक्ष, तुमने कैसे जाना, प्रसाद की सुगंजो आ रही है, और, और तुमने बहुत सारे दिये सजाएंगों पा, अब ये तुमने कैसे जाना, आदत है तुम्हारी, सुख में दिये, दुख में भी दिये, अर्थार, अर्थार दुख में दिये जलाकर तुम प्रात्ना करती है और सुख में दिये जलाकर तुम उपकार मानती है सच कहां कि मैं प्रंड लिया था कि तुमारे सकुषल युद्व से लौटने पर मैं इश्वर को उजाले से सजब दूब देखो और में नालो अटा थे तो इन्हीं दियों की लौ में अपने प्रान त्याग देती है छोड़ो मैंने कहा छोड़ो मुझे चो मन में आया कह दिया चक्त्रिया रंभूमी में लड़ते हैं और चत्राणिया अपनी भावनाव से लड़ती है तुम तो इतनी से बात का बुरा मान गई कुपा कि अपनी आखे बंद करो अब तुम अपना व्रत तोड़ों कि तुमने कई दिनों से बोचन नहीं किया अब तुम्हें कैसे पता कि मैंने अभी तक कुछ नहीं खाया क्योंकि भूके लोग जल्दी रूट जाते हैं कि रूट गई ना मैं जानता था गुपा मेरे लोटने से पहले तुम कुछ नहीं खाऊंगी अरे यह क्या अब तुम लोटकर आ ही गए हो तो तुम ही अपने हाथों से खिलाओगे वहना मैं रूट ही रहूंगी पूकी जो हूं कर दो तुम है अज माया होती तो कितनी खुश होती ने देखे कौन कहता है कि माया यहां नहीं है मुझे तो सदेवा अभास होता है कि माया यहीं कहीं हमारे आसपास है सारी समी साम अगरी मारसा कढ़ी नहीं कढ़ी को अगरी अगरी शाक के गंतंतर प्रणाली के अनुसार और युद्ध के पश्चात इस संग की स्थभा केवल दो कारनों से बुलाई गई है सवर प्रथम में आप सबको युद्ध में विजई होने की गधाई के साथ साथ अपने पुत्र युवराद सिदार्त और यसुदरा की विवा का मंत्रन देता हूं जो तुमें लिए गए दिरनाए शमा करें महराच पर वे आयोध्य थे पूरी तरह खलत थे संग प्रणाली के विरुद्ध थे मारे मतों को स्थेज दिया गया या आप क्या कह रहे हैं महराच हम सारे शाक्य राजा संग राज्य सभा से अपने पत का त्याक करते हैं ताकि आप महराच शुद्धोदन अपनी मनमानी कर सकें या आप क्या कह रहे हैं राजट वहीं जो सच है ये शाक्य गण राज्य अब गण गंदर नहीं रहा मगद और कॉशर की तरह अब सर्मु क्या हो गया है यह आप क्या कह रहे हैं युद्ध के विशय में आपने हमें अपने विश्वास में नहीं लिया वो समय विचार विमर्श करने का नहीं था मैंने ऐसकोई निर्णए नहीं लिया जिस से हमें या साथ के कुल को कोई खतरा हूँ संजीत जैसे शत्रु को जीवित रखना ये खलत निर्णए था खलत निर्णए था खलत निर्णए था संजीत अपनी पूश में फीश लेकर गया है वो डंक मारने फिर से आएगा और महराज युवराज सिधार्थ के इस निरने ने तो हमारे बविश्य पे ही प्रश्चन चिन्न लगा दिया है अब तो हर गड़ी या खत्रा रहेगा कि वो कब हम पर वार करेगा और महराज आपने तो प्रसंजीत की गड़न पर तलवार रग दी थी और सिधार्थ के कहने पर आपने उसे छोड़ दिया क्या आपका और क्योल आपका निरे था था क्या गणता नहीं महराज तारा साथ के गड़तन तर आपके निर्थित का आदर करता है महराज गड़ना तो यह ब्रूळ ऐस प्रश्णिता उत्तर इस राजसभा में देना ही होगा तरहा टஞा को अटरहाज तो अ महराज योवरास तदार्थ हैं कहा कि जब संग की मंत्रना चल रहे है तो तो संग एको डिको और खाइब को और आया को यह रूए पीदाजिक गया अवा मुलना किया उरब ही थेखारी को नुदर को मेर खाइब को कि भूलो ना कि भूलो ना मैं तुम सबसे प्रश्न पूछता हूँ यह बालक मुझसे उत्तर मांग रहे है कहो गोपा क्या उत्तर दूँ मैं उसे? कैसे समझाओ उसे कि केवल उसके पता नहीं मैं सारा संचार बेसुद है कैसे समझाओ? आपके प्रश्टों का उत्तर देना मेरा और मेरे गुत्र यूराज सिदार का उत्तरदाइत वह है तब तक आप सभी राजाओं से बिनती है कि मन में किसी भी प्रकार का मैल रखे बिना आप मेरे पुत्रों का अशिर्वात देने अवश्य पधा है आप के उत्तरों की बैठा कोगी और आपके उत्तरों की बैठा कोगी तो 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 क्या चाहते है आप संग्षी रॉमिनी में फिर से मत्तान होगा जलुद पढ़ने पर वह करेंगे तो है किसी में साहस जो महराज सुद्धादन की बराबरी कर सके आपका बरताप रणाली के विरुत है राजा द्रुनादन और आपका विश्वास अति आयोग्या महराज का निर्ने बिलकु ठीक है आपका एक पुत्र युद्धुम्य घाल हो गया तो क्या हो आपका दूसरा पुत्र आपके सामने बैठा मैं आपकी दिखबाल करूंग। आपका पुत्र हमारे लिए तलुवार बना तुक्रेबापकी लाठी भी नहीं बिन सकता संद्राइब चृत्राइब शांतुद्ध। संद्राइब पर अवाच्या मुझे मतदान से कोई आपत्य नहीं महराज की अनुमती के साथ अयुवराज के विवाह के पश्चाथ जो सभा होगी उसमें जुद्ध संधी का निरने उचित थाया नहीं उस पर मतदान होगा लातराव को जना एदुमा? और कहीं जंगल में आप तो नहीं लगी चन्ना कि ये दुआ युद्ध में रख हुए तेनिकों की चिताओं का है कि अब कि ये सेनिकों के शबने मनुष्यता जल रही है और हम सब जीवित मनुष्यों को लज्जित कर रही है कि युद्ध के नाम पर हम मनुष्य कब तक अपने चेहरों परियू कालिक मलते रहेंगे कब तक यह क्या सिद्धाद यही तो मैं पूछ रहा हूं सबसे यह क्या एक राजा को अचानक एक दिन इच्छा होती है कि उसके नाम के आगे चक्रवती लिखा जाए और वो अश्वमेद नामक यज्य करें युद्ध करें और उपलब्धी उपलब्धी क्या ये ये काला धुआ यहां भी और वहां भी ये चोटा ना कर उसे दाट तुमने तो युद्ध रोका है आपने वो सब कुछ किया जो आप कर सकते थे युगराज कदाचित इस समय तो उठी हुई तलवारे रुख गई चन्ना पर मानसिकता क्या मन की शत्रता क्या यू सब की पीड़ा अपने आँखों में लेकर चलोगे एक दिन अपने ही आँशों में डोप जाओगे और तैर कर मैं करूंगा भी क्या आँखों के आगे तो केवल धुआ है केवल काला धुआ और कुछ नहीं मुझे हमेशा इस बात पाखेद रहेगा कि यशोद्रा का विवात गेवदा में आ कर सके फिर वही बाता मितदी आप अपना जी छोटा ना करें अपिलवस्त भी तो आप ही का है आपका मायका है और फिर मा की घर से ना गई बरात मामा के घर से गई तो क्या हो और हम सब भी तो असहाय है कुल्गुरु वाचस्पती का आदेश जो है कि यह महुरा तल गया तो फिर वश्चा रिदु तक रुपना पड़ेगा हा और तब साथ वाल बादू कैसे रुखेंगे प्रणाम समस्त देवियों को इस वैशिका पणाम पधारी है आपके समक्ष उपस्तित जे सभी वस्त्र एवं अभूशन अती उत्तम अती मूल्यवान एवं दुरलब हैं विराजी इन अभूशनों को देखिए मूल्यवान रतनों से सुसज्जित सिंगल के समुद्र से प्रात रतन हैं रतनावली माला कहते हैं इसे राजकुमारी यशोधरा के कंटित की शोभा बढ़ाएंगी या फिर भताएगी कि यदि देवदत की बहु के लिए घहने पसंद करने होते हैं तो मैं इन जहनों को सेखती भी रहाएं अच्छा एक काम करते हैं पहले वस्त्र देख लेते हैं फिर उसके अनुसार गहने देख लेंगे क्यों मंगला मंगला तुम मुझसे छोटी हो अब पहले देवदत की बहु के लिए तुम कैसे वस्त्र पसंद करोगी वो दिखाओ पसंद आएगा तो यशुद्रा के लिए भी ले लेंगे क्यों कैसी आपकी इक्षा अमिशा देखी क्या देख रहे हो वस्त्र देखाओ अवश्य इस वस्त्र को देखिए ऐसी बुनाई आपको समस्त कपिल वस्तु में कहीं प्रात्त नहीं हूँ कि ऐसे बुनाई के बस्त्र हमारे यहां हमारी तासियां पहते हैं आप शमा करें इस वस्त्र को देखिए इसके रंगों को देखिए रंग ऐसे आखे चकित हो जाए और पर्श तो ऐसा कि छूने का मन करें और इसे धारन करने के पश्चात सब की दृष्टी के वल आप कर दिश्टी पड़ी कि तो लगेगी ना कि ऐसे भी कि मैं नहीं चाहती कि यह शोद्रा को किसी की अशुग त्रिष्टी लगे इस वस्त्र को देखिए यह तो निश्चित रूप से आपको पसंद आए आपकी पसंद बड़ी हल्की है इस वस्त्र को देखिए जोजनों दूर इसे मिस्त्र से मंगा आए अच्छा जड़ा देखें तो सहीं लोग फट गये आप हमारा अपमान कर रहें मुझे नहीं लगता आपके पास ऐसा कोई बस्त्र है तो मंगला कि पहूंगे क्यों क्यों अमीदा जी भी पसंद कर लीजिए कुछ यह शोद्रा के लिए कभी मेरा मैका होता है तो आग लगा देजिए इन वस्त्रों को कि अच्छा होगा प्रजापति अच्छा होगा प्रजापति है अच्छी माराज मैं माराज क्या बात है माराज आज पहली बार देखता हूं कि आगती तरवार में न वो शक्ति है और ना ही वो लें युद में विजे होने के बाद में आप चिंतित लग रहे हैं आज पहली बार शाक के सभान है अपने राजापर संदी अपने योराश पर संदे क्या तेरे दिननाय पर संदे क्या भाई माराज भेडियों की भीड से शेर को क्या गंटंत्र विचार विमर्श तो हो गाई तेरे पर आप चिंतित नहों मुझे चिंता अपनी नहीं है अनुच मुझे चिंता से दार्थ की योरी शाक्यों ने विवाह पर भाहिशकार किया तो असंभा वो एक बार आपका भाहिशकार कर सकते किन्तु विवाह का भाहिशकार क्यों करेंगे आपने श्चिंत रहिए और जाके विश्राम किजे मारा अब बढाई हो पुर्थ तुम्हारी विवरचना भी पिर धार्थ से कम नहीं है यहां आखों में युद्ध की प्रसन्नता होनी चाहिए जी वह महराज के माथे पर बल पड़े अब तो प्रंड या है पिताजी नहीं तो चैन की सांस दूंगा और नहीं चैन की सांस देने दूंगा जैरी पे तो लगाओ अमीता दीदी कहीं इतनी भी हल्दी मत लगा दे रहें कि सिथात के आगे आपकी ये शुद्रा काली लगी लगती है तो लगे पतीजा है मेरा इसी से कम थोड़ीना है क्यों सिधार? इस समय तो मैं कापल वस्तू के पक्षकी हूं देवदा वाले भीता देखें कि उनकी राज कुमारी का विवाद एक देवांच से हो रहा है क्यों प्रजा? बिलकुल अरे नीरूप यहां कड़ी है ये शुदरा को मेंदी नहीं लगानी तू कब से तुझे पूछे है क्या जल्दी? मेहजी है शुदर्सकी मेहजी है मंगल मेहजी है प्रधा में सुहाग भोली है राज कुमारी? क्यों रहे? मुझे यहां केला छोड़कर क्या कर रही थी ये वराज के कक्ष में? लो, देखो तो युवरा सिधार को पल भर देख क्या लिया राज कुमारी जी को तो ईशा होने लगी नीरु की बच्ची तेखो तो तच बात कितनी कड़वी लगती है? नीरु की बच्ची ठह तो चलो सिधार उठो आऊ ना आऊ अब देखते हैं कि गोपार तुम में किसका पलड़ा भारी है? राजाओ, आऊ सबी खेरा बनाओ ये क्या कर रहे हैं आप लोग? हुआ? वर राजा ये है संसार का घेरा जिसे तुम्हें तोड़ना है यदि तुम इस खेरे को तोड़कर निकल गए तो तुम जीत गए फिर क्रहस जीवन में गोपा की नहीं तुम्हारी चलेगी तुम कहो मैं कहूँ मैं कहो तुम कहो मानेगा कौन किसकी बात राजा जी घेराग तोड़के दिखा दो तो मानेगी रानी तेरी बात तुम कहो मैं कहो मैं कहो तुम कहो मानेगा कौन किसकी बात राजा जी घेराग तोड़के दिखा दो मानेगी रानी तेरी बात तुम कहो मैं कहूँ मैं कहूँ तुम कहो मानेगा कौन किसकी बात राजा जी घेरा तोड़के दिखा दो राजा जी घेरा तोड़के दिखा दो तो मानेगी राजा सिधात तेरे विभाह के पश्चार सब कुछ कितना बदल जाएगा ना क्या बदल जाएगा तेरे विभाह के बाद हम सब युवराज को सिध्धार कह सकेंगे और तुझे तो उन्हें देव आर्य महराज अची सुनते हो चलो ठिठोली नहीं गंभीरता से एक बात कहूं या शोद्रा जब से तेरे सिध्धार्त को देखा है सोच रही हूं तेरी सौद बन जाओ एक बार महंदी लग जाए फिर देखती हूं तुझे तुमें के रहिए तुमेंगे पिर देखती है कर दोब कर दो हमारी गणिकाओं के नृत्य देखकर सारे राजा मधमस्त हो रहा है जब आमरपाली आएगे तो क्या होगा इनका अमरपाली वैशाली की दगर बदू हमाराज दंडपानी वैशाली के लिच्छी वी नरेष्ट स्वया मारहे हैं आमरपाली को साथ लेकर जिवरास्त दार्थ के विवा में भारत वर्ष की सर्वस्रेश्ट सुन्दरी नुत्य करेगी वाह माराज वाह अर्थात साक्षात रती घुंगरू पहन कर आएगी और समस्त राजा घुंगरूओं की तरह बजने लगेंगे आप तो केवल नाम सुनकर वावा कर रहे हैं आमर अमरपाली मगद नरेश, विंबिसार और उनके पुत्र आजाश शत्र भी अपने उपस्तिती से विवाह का गौरव बढ़ाएंगे कापिल वस्तु के चारो दिशाव में विवाह का निमंत्रण में ने भेश दिया सत्ते कह रहे हैं आप महाराज सभी पड़ोसी राजियों पर आमंत्रित नहीं करते हैं महाराज दंडपानी राजा आमितोदन संधी की है उन्होंने आप से उन्हें आमंत्रन देने कार्थ हैं चाक्य राजाओं को अप्रसंद करने और मद्दान के दिन संग सभा में एक और प्रस्ण खड़ा करना मैंने कौसल नरेश को भी निमंत् है महाराज है कि अटिस विए मेडी है कि विए खड़ा है कंऔर देद हो दो कि अमार देदद के मार एक संधिशा पचाथ है चेह ना उनके आदेश पर कार्ने का पर चाथ है है जए करनेक अदेश में उते उते थो कुमार क्या कर सकते हो तुम मेरे लिए कोची निए और दन के लिए तुम्हे अपने प्राण भीते सबता हो कुमार तो जुटा लो जीवन भरता धन्त एक ही रात में परंतु आदेश क्या कुमार परंतु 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 आदेश तुम से कैसे नहीं करेगा बहुत नहीं करते हैं इसलिए तो हम सब से तुझे दूर ले जा रहे हैं तुम सबके बिना कैसे रह पाऊंगी मैं अभी नहीं रोते गोपा लोग तो विवाह के बाद रोते हैं यदि विवाह से इतना दुख हो रहा है तो मैं विवाह कर लेती हूं सिधार से नीरू की बच्ची ठैल तुझे तुम्हें बताती हूं बेकरने दे महंदी राज कुमारी आपके लिए एक संदेश है किसका संदेश? युवराज का युवराज ने आपको तालाब के पास मिलने के लिए बुलाया है इस समय तुम्हें बारा की आवशकता है निरूद सिधार्थ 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 आप मुझे बचाईए न जेश तो आज जीतते ही जा रहा है नहीं अनिरूद तुम खेले मैं कहीं अब आप ही जाओ वैसे भी कल से तुम्हारी सारी रातें यशोधरा के साथ ही बीतेंगी मैं कपसे हार रहा हूं सिधार्थ आप चलिए और मुझे जीताईए आज मैं ही जीतूँगा निरूद जैस चौसर खेलने में निपूण है निरूद मुझे पता है परन्तु आप भागय शाली हो और आप ही जीतोगे साथ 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 आज तो तुम्हारा भागय भी तुम्हारा साथ नहीं देगा तुम मुझे नहीं हरा सकते हैं सिधार्थ दस केबल दस चाहिए भागय के पास से पलटते भी देर नहीं लगती जेश्ट दस एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस लो जेश्ट हो गई परावरी जासर का खेल तुम प्रदे ही मुझसे चीत लो परंतुर यशोधरा को तुम मैं ही चीतोंगा अजय विए झार अब लाज कुमारी को देखा है राज कुमारी अपने कक्ष में भी नहीं देखो पर पतानी कहीं दिख नहीं रही वह प्रेंसी की बहुत रिचाया बहुत तम जाया रेंसी की बहुत रिचाया बहुत तम जाया तुम नहीं मानियें अच अच तुम्हारे दिवाह के दिन तुम्हारे दिवाह के दिन तुम्हारे आओ मेरे पास अच